Exercise 8b question number 4 and question number 5, इस दोनों में पूछ रहा है कोफिशिएंट बतलाने के लिए। एक एक Terms सब में दिया हुआ है, देखो एक ही एक ही Terms है सब में, ठीक है। कोफिशिएंट पूछ रहा है। कोएफिशिएंट जो होता है ना, एक Terms में होता है कोएफिशिएंट। क्या कहता है कोएफिशिएंट कि Terms में क्या है, दो Factors है, एक होता है उसका लिटरल Factors वेरिएबल वाला पार्ट, और एक होता है न्यूमेरिकल Factors Constant वाला पार्ट। इसमें देखो ये थर्टीन एक्स है, यहाँ माइनस फाइव वाई है। इसमें समझो ये जो वाई हुआ ये तुम्हारा लिटरल Factors हो गया, और ये जो माइनस फाइव है ये न्यूमेरिकल Factors हो गया। तो कहता है कि जिसका भी कोएफिशिएंट पूछ रहा है तो उसको हटाओ और जो बच गया वही उसका कोएफिशिएंट होगा। कहने का मतलब कि जो न्यूमेरिकल Factors है उसका कोएफिशिएंट जो होगा वो होगा तुमको लिटरल Factors, और लिटरल Factors का कोएफिशिएंट जो न्यूमेरिकल Factors है वो होगा। एक और चीज़, जैसे इसमें दो दो है, ए और बी, दो तुमको Literal numbers हैं इसमें, ए एंड बी है। तो यदि किसी एक का Factors पूछ रहा है, इसमें दो Factors हुए ना, एक ए बी हो गया और एक सिक्स हो गया। ए बी का कोएफिशिएंट सिक्स हो जाएगा और सिक्स का कोएफिशिएंट ए बी हो जाएगा। यदि ए का कोएफिशिएंट पूछ रहा है तो बाकी जो Factors बच गए, क्या बच गए इसमें, सिक्स और बी बच गए। इसका मल्टीप्लिकेशन, इसका जो प्रोडक्ट होता है सिक्स बी, वो ए का कोएफिशिएंट हो गया। ये याद करने के लिए है, समझने के लिए लाइन में समझ लो कि जिसका भी कोएफिशिएंट किसी Terms में जिसका भी कोएफिशिएंट पूछ रहा है उसको हटाओ और जो बच गया वही उसका कोएफिशिएंट हो जाएगा। इसी तरह इस दोनों को हम लोग सॉल्व कर देंगे। इसमें कोएफिशिएंट पूछ रहा है जिसमें दिए हुए है किसका कोएफिशिएंट बतलाना है, और इसमें न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट बतलाना है। दोनों को हम लोग एक एक सेकेंड में ही सॉल्व होते चला जाएगा। ये कहता है कि x का कोएफिशिएंट क्या होगा थर्टीन एक्स में, x को हटाओ, क्या बच गया हमारे पास थर्टीन, तो यही थर्टीन ही आंसर होगा इसका। सेकेंड देखो, कहता है y, coefficient of y in minus five y. यदि यहाँ से y हट गया तो क्या बच गया हमारे पास, माइनस फाइव ही बच गया, यही इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा। थर्ड देखो, a in six a b, a का कोएफिशिएंट पूछ रहा है तो a को यहाँ से हटाओ, क्या बचेगा हमारे पास सिक्स बी, यही इसका कोएफिशिएंट हो गया। फोर्थ में coefficient of z in minus seven x z, यहाँ से z हटेगा, क्या बचेगा हमारे पास माइनस सेवन एक्स, यही इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा। Coefficient of p in minus two p q r, p का कोएफिशिएंट, p यहाँ से हट गया, क्या बचेगा, जो बचेगा वही उसका कोएफिशिएंट हो गया, हमारे पास बचेगा टू क्यू आर। फाइन। सिक्स देखो, y square in eight x y square z, y square का कोएफिशिएंट वही होगा जो वाई स्क्वायर को हटाने के बाद बचेगा, हमारे पास बच रहा है एट एक्स जेड, यही इसका कोएफिशिएंट हो गया।
इस दोनों में थोड़ा समझने वाली बात है, उसे हम समझा चुके हैं इसको तुमको। जब हम समझा रहे थे कोएफिशिएंट वाला तो हमने तुमको इसको समझाया था। Factors वाले में भी ये काम करता है, वो इसका लिंक होगा, लिंक हम दे देंगे इसके डिस्क्रिप्शन में, उसको देख लेना, अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। फिर भी हम थोड़ा समझा देते हैं। एक्स क्यूब, एक्स क्यूब का एक्स क्यूब में ही कोएफिशिएंट पूछ रहा है। कहोगे सर ये तो जो पूछ रहा है वही चीज़ है, इसमें तो कुछ है ही नहीं। एक्चुअली ये जो एक्स क्यूब्ड होता है ना, एक्स क्यूब्ड, ये होता है वन इंटू एक्स क्यूब्ड। अब आ गया ना, इसमें न्यूमेरिकल फैक्टर भी आ गया और जो लिटरल फैक्टर है वो भी आ गया। अब एक्स क्यूब्ड, यहाँ से एक्स क्यूब हटेगा तो क्या बचेगा, वन। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास वन। यही इसका कोएफिशिएंट होगा। ये चीज़ थोड़ा ट्रिकी है, इसको समझना है। इसमें देखो इसी तरह पूछता है कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या होगा, माइनस एक्स स्क्वायर में। माइनस एक्स स्क्वायर का मतलब हो गया minus one into x square. अब तुम बतला सकते हो कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या होगा, वो होगा माइनस वन, माइनस वन। ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, कहता है write the numerical coefficient of a b. अब ए बी में तो कोई नंबर है नहीं, कोई Constant है नहीं, तो आएगा कहाँ से? तो इसको हम लोग लिख सकते हैं वन इंटू ए बी। इसका मतलब हो गया कि जो न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट है वो वन होगा इसका। Fine. Minus six b square, ये इजी है। फैक्टर, जो न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट, न्यूमेरिकल फैक्टर जो होगा वही न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट होगा। इसमें न्यूमेरिकल फैक्टर है माइनस सिक्स और बी सी जो है वो तुमको लिटरल फैक्टर है, तो ये माइनस सिक्स इसका न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट हो गया। Seven x y z, seven numerical factor, x y z literal factor, numerical factor वही कोएफिशिएंट होगा, तो ये आंसर हो गया सेवन और इसमें हमारा आंसर आ जाएगा माइनस टू एक्स। ये इतना ही ईजी है। एक्सरसाइज एट बी का क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ है और सेवेंथ है। सिक्स्थ कहता है कि Algebraic Expressions ये चार दिए हुए हैं, कहता है write the constant term of, इसका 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 चारों का Constant terms हमें लिखना है। Constant terms क्या होता है, तुम लोगों ने याद किया होगा या इसके पहले मैंने बतलाया भी था कि वैसा टर्म जिसमें कोई भी लिटरल फैक्टर नहीं हो, तो लिटरल फैक्टर नहीं हो तो कौन सा फैक्टर बचेगा, जो न्यूमेरिकल फैक्टर वही बचेगा। तो ऐसा टर्म जिसमें सिर्फ नंबर्स हों, लिटरल फैक्टर नहीं हो, वही Constant terms होता है। इसमें देखो क्या, दूसरी चीज़, टर्म हम लोग जब भी लिखते हैं उसके साइन के साथ लिखते हैं, हमेशा याद रखना। इसमें देखो तीन टर्म है, three x square plus five x plus eight. कौन सा ऐसा टर्म है जिसमें कोई भी लिटरल फैक्टर नहीं है, मतलब variable नहीं है, तो इसी वाले फैक्टर में कोई भी variable नहीं है, सिर्फ न्यूमेरिकल फैक्टर है। तो हमारे पास इसका जो आंसर होगा, इसका Constant terms हो जाएगा प्लस एट। प्लस एट है तो सिर्फ एट लिखेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें देखो, इसमें कौन सा फैक्टर है, यहाँ टू एक्स स्क्वायर इसमें आ गया लिटरल फैक्टर, लेकिन इसमें लिटरल फैक्टर नहीं है, तो इसका हो जाएगा नाइन नहीं होगा, इसका होगा माइनस नाइन।
हमेशा याद रखना, टर्म जब भी हम लोग लिखते हैं उसके साइन के साथ लिखते हैं, क्योंकि प्लस रहेगा तो नहीं लिखते हैं, थ्री का मतलब प्लस थ्री होता है, लेकिन यदि माइनस थ्री है तो माइनस थ्री ही लिखेंगे टर्म में। इसमें देखो क्या, इसका टर्म हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। और जो फोर्थ है इसमें भी ये है लिटरल है, इसमें भी लिटरल है, इसमें भी, सिर्फ इसमें नहीं है, तो इसका हो जाएगा माइनस एट अपॉन थ्री। एक ही चीज़ इसमें सीखने वाली है कि जब हम लोग टर्म लिखते हैं तो उसके साइन के साथ लिखते हैं, कोई भी टर्म लिखें, हम लोग इसमें Constant term लिखना है, साइन के साथ हमने लिख दिया। सेवन्थ क्वेश्चन कहता है इसमें टोटल नाइन जो है Algebraic expressions दिए हुए हैं, कहता है कि पहचानो कि इसमें से कौन सा Monomials है, Binomials है और कौन सा ट्राइनोमियल है। मोनोमियल कौन सा, कैसा Algebraic expression मोनोमियल होता है, बतला चुके हैं तुमको कि जिसमें एक ही टर्म हो, एक ही टर्म जिसमें होता है वो मोनोमियल हुआ, जिसमें दो टर्म हुआ वो तुमको बाइनोमियल हुआ, जिसमें तीन टर्म हुआ वो ट्राइनोमियल, चार टर्म हुआ तो क्वाड्रिनोमियल, और ये टू से बाइनोमियल से लेके आगे तक जितना भी है ये सारा पॉलिनोमियल कहलाता है। एक मोनोनोमियल वन टर्म, बाकी सारा पॉलिनोमियल। अब इसमें क्या है सो देखो, जो टर्म है ना वो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन से अलग हुआ हुआ है, वो टर्म अलग अलग नहीं हो जाएगा, वो एक ही टर्म होता है जहाँ मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन है। टर्म अलग होता है प्लस और माइनस से, जितना प्लस और माइनस से अलग किया हुआ है वो सारा टर्म हुआ। ये इसमें एक ही है, दो चीज़ नहीं है, minus two x y z एक ही टर्म है इसमें, कोई भी दो आइटम नहीं है, जो दो ऐसा टर्म नहीं है जो प्लस और माइनस से अलग किया गया है, एक ही टर्म है इसमें, इसलिए ये हुआ तुम्हारा मोनोमियल। क्या हो गया ये, ये तुम्हारा मोनोमियल हो गया। अब ये सेकंड में आओ, इसमें है five plus seven x cubed y cubed z cubed, ये एक टर्म हुआ और ये दूसरा, ये एक टर्म और ये दूसरा टर्म, सॉरी ये टर्म जब भी लो तो साइन के साथ लो, ठीक है। दो टर्म हुआ, बाई, बाई मोनो मतलब एक, बाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन, क्वाड्री मतलब चार, इस तरह से। तो इसमें दो टर्म है, तो ये क्या हो गया, ये बाइनोमियल हो गया, बाइनोमियल। फाइन। थर्ड में फिर से देखो एक ही टर्म है, कहीं भी ऐसा दो चीज़ नहीं है जो प्लस माइनस अलग किया हुआ है, बेचारा सिंगल पड़ा हुआ है, ये मोनोमियल ही हुआ, मोनोमियल। फोर्थ है a plus b minus two c, एक टर्म यहाँ है, दूसरा टर्म प्लस बी है और तीसरा माइनस टू सी है। प्लस और माइनस से ये तीन को अलग किया गया है, इसका मतलब है इसमें तीन टर्म है, तीन टर्म वाले को हम लोग ट्राइनोमियल बोलते हैं। ये हो गया हमारे पास ट्राइनोमियल। फिफ्थ देखो, इसमें भी तीन टर्म है, एक है एक्स वाई, दूसरा टर्म है प्लस वाई जेड और तीसरा है माइनस जेड वाई, माइनस से अलग किया हुआ और प्लस से अलग किया हुआ, तो तीन टर्म है, ये भी हमारा ट्राइनोमियल ही होगा। फाइन। एक्स फाइव एक ही टर्म है बेचारा, कहीं प्लस माइनस नहीं है, अलग किया हुआ नहीं है, मोनोमियल है, सीधा है बेचारा, ये हो गया मोनोमियल।
इसमें देखो क्या है, एक दो तीन चार प्लस प्लस प्लस, ये चार टर्म आ गया इसमें, एक टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म और चौथा टर्म। अब ये पूछ रहा है कि Monomials, Binomials और Trinomials में पहचानना है, जबकि ये क्वाड्रिनोमियल है, चार टर्म है इसमें, ठीक है। तो हम लोग इसका आंसर लिखेंगे नन, क्योंकि ये ना ही तीन ही चीज़, ये क्वाड्रिनोमियल नहीं लिख देना यहाँ पर, एक्चुअली क्वाड्रिनोमियल है लेकिन ये आइडेंटिफाई करने के लिए ये क्वाड्रिनोमियल का नाम इसमें नहीं दिया है। इसने कहा है कि जो Monomials है उसको पहचानिए, Binomials और Trinomials को ही पहचानिए, और ये हो गया Quadrinomials, इसका आंसर हो जाएगा नन, ये तीनों में से कुछ नहीं है, ये एन ओ एन ई नन, ना मोनोमियल है ना बाइनोमियल है ना ट्राइनोमियल है, ये क्वाड्रिनोमियल है जिसका ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास, तो ये नन, इस तीनों में से ये कोई नहीं है। माइनस फोर्टीन सिंपल है, एक ही टर्म है, Constant term है, जो भी टर्म है, ये हमारे पास आ गया मोनोमियल, मोनोमियल। लास्ट में टू एक्स प्लस वन, बीच में प्लस है, इसका मतलब दो टर्म को अलग किया गया, दोनों टर्म है, तो ये हो गया बाइनोमियल। जो डिफिनीशंस हैं जो तुमने याद किया है वो तुमने समझा है कि नहीं समझा है, इसी को चेक करने के लिए यह क्वेश्चन है, ठीक है ना। कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन इसमें नहीं है। ये हो गया question number 6 and question number 7।